नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। जिलों के डीएम से बोले PM Modi, कहा कोरोना संक्रमित युवाओं और बच्चों के आंकड़े इकट्ठा कर विश्लेषण करें। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने देश के कई जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की। इस दौरान उन्होंने कहा कि वैक्सीन की बर्बादी रोकना बहुत जरूरी है। दूसरी लहर के बीच कोरोना वेरिएंट की वजह से अब युवाओं और बच्चों के लिए ज़्यादा चिंता जताई जा रही है। हमें अधिक तैयार रहना होगा। अपने जिलों में युवाओं और बच्चों में होने वाले संक्रमण के आंकड़े इकट्ठा कर उस पर विश्लेषण कीजिए। ब्लैक फंगस के बाद अब देश में बढ़ रहा है व्हाइट फंगस का खतरा। जी हां, आपको बता दें कि देश में कोरोना महामारी के बीच अब ब्लैक फंगस यानी म्यूकर माइकोसिस के कई मामले सामने आ रहे हैं, जिस वजह से सरकार की चिंता बढ़ गई है। तो उधर ब्लैक फंगस से भी ज़्यादा खतरनाक व्हाइट फंगस के मामले मिलने से स्थिति और गंभीर हो गई है। बिहार की राजधानी पटना में व्हाइट फंगस से पीड़ित चार मरीजों की पुष्टि हुई है। संक्रमित मरीजों में एक पटना का मशहूर डॉक्टर भी शामिल है। व्हाइट फंगस को ब्लैक फंगस से ज़्यादा घातक माना जाता है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों के अनुसार सफ़ेद कवक संक्रमण काले कवक संक्रमण से अधिक खतरनाक है, क्योंकि यह फेफड़ों के साथ साथ शरीर के अन्य भागों जैसे कि नाखून, त्वचा, पेट, गुर्दे, मस्तिष्क, निजी अंगों और मुंह को भी प्रभावित करता है। पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद रहे लोगों में से सैंतीस लोगों की जान गई, अड़तीस अब भी लापता। चौथे दिन भी जारी है नौसेना का अभियान। जी हां, अरब सागर में चार दिन पहले डूबे बजरे पर मौजूद लोगों में से अड़तीस अब भी लापता हैं और उन्हें खोजने के लिए घने अंधेरे के बीच सर्चलाइट की मदद से नौसेना का तलाश एवं बचाव अभियान रात भर चला। हालांकि लोगों के जीवित बचे होने की संभावना बृहस्पतिवार तक क्षीण हो चुकी थी। उल्लेखनीय है कि बजरा पी थ्री जीरो फाइव चक्रवाती तूफान Tauktae के कारण मुंबई के तट से कुछ दूरी पर सागर में फंस गया था और फिर सोमवार को डूब गया था। आपको बता दें कि नौसेना ने बृहस्पतिवार को हेलीकॉप्टर तैनात किए और हवाई मार्ग से तलाश एवं बचाव अभियान चलाया था। पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद रहे लोगों में से कम से कम सैंतीस लोगों की जान जा चुकी है, अड़तीस लोग अब भी लापता हैं। बेहद खराब मौसम से जूझते हुए नौसेना के जवानों ने बजरे पी थ्री जीरो फाइव पर मौजूद दो सौ इकसठ लोगों में से अब तक एक सौ छियासी लोगों को बचा लिया है। राहुल द्रविड़ को टीम इंडिया में मिलने वाली है अहम जिम्मेदारी, बन सकते हैं गुरु। जी हां, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व महान बल्लेबाज राहुल द्रविड़ को श्रीलंकाई दौरे के लिए टीम इंडिया का कोच नियुक्त किया जा सकता है। भारतीय टीम श्रीलंका के साथ आगामी जुलाई महीने में क्रमशः तीन-तीन मैचों की वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज खेलने वाली है। सीरीज की शुरुआत वनडे सीरीज से होगी।
इस सीरीज का पहला मुकाबला 13 जुलाई, दूसरा 16 जुलाई और तीसरा 19 जुलाई को खेला जाएगा। वनडे सीरीज के बाद दोनों टीमों के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेली जाएगी। इस सीरीज का पहला मुकाबला 22 जुलाई, दूसरा 24 जुलाई और तीसरा 27 जुलाई को खेला जाएगा। सीरीज के सभी मैच श्रीलंका की राजधानी कोलंबो स्थित आर प्रेमदास स्टेडियम में खेले जाएंगे। व्हाइट हाउस ने कहा, अमेरिका ने भारत को 50 करोड़ डॉलर से अधिक की कोविड 19 सहायता दी। जी हां, अमेरिका ने अभी तक भारत को 50 करोड़ डॉलर से अधिक की कोविड 19 सहायता मुहैया कराई है। व्हाइट हाउस ने इसकी जानकारी देते हुए कहा कि दूसरे देशों को 8 करोड़ टीकों का वितरण करने के बारे में वह जल्द ही फैसला लेगा। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव जेन साकी ने एक डिजिटल संवाददाता सम्मेलन में व्हाइट हाउस विदेश प्रेस समूह के सदस्यों से कहा कि अभी तक अमेरिका ने भारत को 50 करोड़ डॉलर से अधिक की कोविड 19 सहायता पहुंचाई है, जिनमें अमेरिका की संघीय और राज्य सरकारों, अमेरिकी कंपनियों तथा संगठनों और नागरिकों द्वारा दिया गया योगदान शामिल है। महंगाई को लेकर लालू प्रसाद यादव ने मोदी सरकार पर साधा निशाना, कहा आम आदमी किसे सुनाए अपना हाल दिल। जी हां, बिहार के पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव ने महंगाई के मुद्दे को लेकर मोदी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि किसान मजदूर को कर बदहाल, सरकार फाइलों में कर रही कमाल, महंगाई गरीबों को पल पल कर रही हलाल, मौज फरमा कमा रहे सरकार के खास दलाल, सरकार से प्रियतमा महंगाई पर करो ना सवाल, आम आदमी किसे सुनाए अपना हाल दिल। अब पश्चिम बंगाल में दस्तक दे सकता है चक्रवात यस, मौसम विभाग ने राज्य सरकार को भेजा अलर्ट। जी हां, चक्रवाती तूफान Tauktae ने गुजरात और महाराष्ट्र में पहले ही अपना तांडव इतना मचाया है कि उसके बाद अब एक और चक्रवाती तूफान पश्चिम बंगाल में दस्तक देने वाला है। मौसम वैज्ञानिकों ने इस तूफान को यस नाम दिया है। आपको बता दें कि 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से यह तूफान दस्तक देगा। पश्चिम बंगाल सरकार को मौसम विभाग की ओर से अलर्ट भेजा गया है, जिसमें बताया गया है कि 26 से 27 मई को यह चक्रवात पश्चिम बंगाल में दस्तक दे सकता है। 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पश्चिम बंगाल के तटवर्ती क्षेत्रों में यह तूफान दस्तक देगा, जिसकी वजह से भारी नुकसान की आशंका जताई जा रही है।